मुख्य शब्द, की वर्ड्स, उत्फुलन, विरंजक चोन, क्लिंकर, मिसेल, जिपसम, आभासी ठोस, अती शीतलित द्रौ, अपमार्जक, कलेट, इस्थाई तथा ओइस्थाई कठोर्ता, तापानू शीतन हमने सीखा, पहला, जल सरवाधिक पदार्थों को घोल लेता है, इसलिए वह सारवत्रिक विलायक कहलाता है दूसरा, जल में कैलसियम और मैगनीशियम के हाइडरोजन कार्बोनेट, सलफेट और कलोराइड लवनों की उपस्थिती के कारण कठोरता होती है तीसरा, नमक में पोटेशियम आयोडेट मिला कर उसे आयोडीन युक्त किया जाता है चौथा, सोडियम कलोराइड का उप्योग कर सॉल्वे अमोनिया विधी द्वारा सोडियम हाइडरोजन कार्बोनेट बनाया जाता है पाच्वा, धावन सोडा के क्रिस्टल को वायो में खुला छोडने पर जल के नौ अनु निकल जाते हैं और सोडियम कार्बोनेट मोनो हाइडरेट सफेद चून में परिवर्तित हो जाता है इस गुण को उत्फुलन कहते हैं छट्वा, प्लास्टर ओफ पेरिस पानी से क्रिया कर कठोर होकर जिपसम बनाता है साथ्वा, विरंजक चून का उपयोग विरंजन क्रिया के लिए किया जाता है यह उसमें से निकलने वाली क्लोरीन गैस के कारण होती है आठ्वा, सीमेंट मुख्य रूप से कैलसियम के सिलिकेट और एलूमिनेट का मिश्रण है जो जल के संपर्क में आने पर कठोर हो जाता है नवा, काच धात्विक सिलिकेटों का मिश्रण है अतह, इसका कोई निश्चित संगटन और रासायनिक सूत्र नहीं होता है सोडियम या पोटेशियम लवन होते है 11. अपमारजग सामानिता लंबी कारबन श्रिंखला वाले सलफोनिल अमलों के लवन होते है